उधर राहुल गांधी ने 14 फरवरी से मणिपुर से मुंबई तक भारत जोड़ो न्याय यात्रा का आगाज किया है। यात्रा असम पहुंची और असम में राहुल गांधी के साथ कुछ युवाओं ने धक्का मुक्की और झड़प शुरू कर दी है। वहीं इन तस्वीरों के बाद देश भर में कांग्रेसियों में खासा नाराजगी देखने को मिल रही है। इस घटना की निंदा कर रहे विधायक रफीक खान ने संवाददाता सुरेंद्र सोनी से खास बातचीत की।
राहुल गांधी मणिपुर से लेकर के मुंबई तक न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। वहीं जब राहुल गांधी असम पहुंचते हैं तो वहीं राहुल गांधी के साथ वहां पर धक्का मुक्की और झड़प होती है। इस घटना के बाद से कांग्रेसियों में खासा विरोध पनपता हुआ नजर आ रहा है। बात राजधानी तक भी पहुंच चुकी है। इस वक्त हमारे साथ विधायक रफीक खान साहब जुड़े हुए हैं, उनसे भी जानना चाहेंगे कि ये जो घटना हुई है ये घटना कितनी निंदनीयपूर्ण है, क्या आ, इस घटना से क्या इम्पैक्ट congress पर आया है या फिर इसे BJP कोई नया रूप देना चाहती है। आ, भाई साहब, राहुल गांधी के साथ आ, न्याय जोड़ो यात्रा के अंदर धक्का मुक्की, उनके साथ जो है वो झड़प होती है। आ, भाई साहब, ये तस्वीर आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ऐसा है कि इस तरह की घटना <clears throat> कायरतापूर्ण घटना है, निंदनीय है और मैं ऐसा समझता हूं कि पूरे देश में पहले आप लोकसभा में आवाज़ दबाते हो और 142 सांसदों को सस्पेंड कर देते हो और जब फिर सड़क का मार्ग और जनता के बीच में रहकर के आवाज़ उठाई जाती है तो आपके कार्यकर्ता उनको रोकते हैं, उनके साथ बदतमीजी करते हैं, मिसबिहेव करते हैं। तो मैं ये कह सकता हूं कि पूरे देश में इस बात की नाराजगी है। आप धार्मिक बातों से इसको ओवरकम आना चाहते हो ऐसी बातों पे। जिस तरह का मुद्दा लेके राहुल गांधी सड़कों पे चल रहे हैं, आम आदमी का मुद्दा लेके, गरीब आदमी का मुद्दा लेके, राहुल गांधी वो शख्सियत है जिसको जरूरत नहीं है। पहले 3500 किलोमीटर, 3600 किलोमीटर की पैदल यात्रा करी और अब 6000 किलोमीटर की न्याय यात्रा करने जा रहे हैं। तो मैं इनकी बौखलाहट और इनका जिस तरीके से इस घटना के ऊपर इनका रिएक्शन है, जिस तरह से ये एजिटेशन कर रहे हैं, राहुल गांधी की यात्रा को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, झंडे बैनर फाड़ रहे हैं, बदतमीजियां कर रहे हैं, आने वाले समय में जनता इस बात का जवाब देगी। जनता इस बात का जवाब देगी, लोकसभा इलेक्शन में भी देगी और विधानसभा में भी देगी।
आ, भाई साहब देखिए, न्याय यात्रा निकालना सबके अधिकार में है, आवाज़ उठाना सबके अधिकार में है, तो क्या आ, लग रहा है कि BJP इस वक्त राहुल गांधी की इस यात्रा से बौखलाई हुई?
यही कारण है, यही कारण है इनकी बौखलाहट का, यही कारण है कि जिस तरह से न्याय यात्रा में भीड़ उमड़ रही है, जिस तरह से लोग चारों तरफ हो रहे हैं, इनका पहले ये मानना था कि पहले जितना रेस्पॉन्स मिला उसके मुकाबले अब रेस्पॉन्स नहीं मिलेगा, लेकिन जब देखा कि जनता पहले से भी कहीं अधिक है और पहले से भी ज़्यादा लोग बाग सड़कों पे है, पहले से भी ज़्यादा आम आदमी राहुल गांधी के साथ है, तो इनकी बौखलाहट है ये। इन्होंने ये एक तरीका अपना दिया, गुंडागर्दी का तरीका अपना दिया, देश की जनता जवाब देगी।
भाई साहब, कल विधानसभा का सत्र प्रारंभ हो रहा है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपने पुटअप किए हैं, वो क्या मुद्दे हैं? कल किस तरीके से विधानसभा का विपक्ष जो है वो काउंटर अटैक करेगी?
राजस्थान में जनता ने जो मैंडेट दिया है, हमने उस मैंडेट को स्वीकारा है और विपक्ष की भूमिका निभाएंगे और मजबूती के साथ निभाएंगे। जो आम आदमी से जुड़े हुए मुद्दे हैं, आम आदमी से जुड़े हुए काम हैं, आम आदमी को लाभान्वित करने वाले काम हैं, चिरंजीवी योजना जैसी योजनाएं हैं, राशन कैसे मिले, चिकित्सा सुविधाएं कैसे मिले, एजुकेशन कैसे मिले, जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की योजनाएं थी उनको कैसे गति मिले, इस सब बातों पे हम चर्चा करेंगे। राहुल गांधी जी ने न्याय यात्रा की शुरुआत कर दी। जिस तरह से जयपुर के अंदर, जयपुर शहर में गरीब आदमी का दमन हो रहा है, हटवाड़ों पे, दुकानों पे, थड़ियों पे, ठेले वालों पे, एक थड़ी ठेले वाले का दस दस हजार रुपये का जुर्माना, गरीब आदमी का जो आदमी पाँच सौ रुपये रोज नहीं कमाता है उसके ऊपर दस हजार रुपये का जुर्माना, स्ट्रीट वेंडर पे, हर तरह के गरीब आदमी पे, ऑटो रिक्शा पे, ई रिक्शा पे, सब पे जुल्म शुरू हो गया है जब से BJP आई है। तो न्याय यात्रा की शुरुआत जयपुर में भी होगी और जय जयपुर के अंदर हटवाड़े वालों को साथ लेके, थड़ी ठेले वालों को साथ लेके, ई रिक्शा को साथ लेके, स्ट्रीट वेंडर को साथ लेके, दुकानों वालों को साथ लेके, छोटे व्यापारियों को साथ लेके न्याय यात्रा जयपुर में भी होगी। उसकी शुरुआत करेंगे और इनको सबक सिखाएंगे कि अगर गरीब पे जुल्म करोगे तो बच नहीं पाओगे। आवाज उठेगी, जयपुर के अंदर आवाज उठेगी और न्याय यात्रा हम जयपुर में भी एक न्याय यात्रा निकालेंगे।
बिल्कुल, रफी रफीक खान साहब का कहना है कि एक तरफ राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, तो वहीं अब जयपुर में भी एक न्याय यात्रा congress और congress के साथ साथ जो है वो रफीक खान साहब के नेतृत्व में इस यात्रा को निकाला जाएगा। हालांकि उस यात्रा की तस्वीरें कैसी होगी, उन तस्वीरों को भी देखना होगा। कैमरा सहयोगी राकेश गुप्ता के साथ सुरेंद्र सोनी, Navtej TV, जयपुर।